हेलो एवरीवन, जैसा कि आप लोग पूछते हैं कि Hyderabad के किस, Hyderabad का कॉलेज किस रैंक पर मिल सकता है, सबसे पहले तो मैं बता दूँ कि Hyderabad यूनिवर्सिटी एक अच्छी यूनिवर्सिटी है और अक्सर बच्चे एनआईटी रायपुर या अगरतला के पहले कंसीडर भी करते हैं। कई बार लोग एनआईटी अगरतला जाने की जगह Hyderabad यूनिवर्सिटी जाना प्रेफर करते हैं। और मैं भी बता दूँ आपको कि सही में अच्छी यूनिवर्सिटी है और Hyderabad यूनिवर्सिटी का Notification आ गया है, तो उसके बारे में बेसिक जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपको दूँगा और आप लोगों को क्या करना चाहिए। अब मेरे पास जैसे ही Notification आया तो बच्चों का क्वेश्चन था, सर हम अभी इसको अप्लाई करें कि नहीं। तो मैं पहले आपको one by one step by step जो बात बता रहा हूँ ध्यान से सुनिए, फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे पूछ सकते हो। तो number one thing, University of Hyderabad academic examination, इसकी सबसे पहले तो दो ऑफिशियल वेबसाइट है, O U H Y D dot A C dot in या A C A D dot U O H Y D dot A C dot in. ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है। इन ऑफिशियल वेबसाइट पे जब आप जाओगे तो आपको पूरे प्रोग्राम्स दिखेंगे, यहाँ पर लेटेस्ट न्यूज दिखेगी। ये ऑफिशियल वेबसाइट पर ही आपको मिलेगा below link MCA online application last date till 12 जुलाई। अब ये 12 जुलाई होने से एक बहुत बड़ा एडवांटेज है कि आपकी कंफ्यूजन खत्म हो गई। कैसे बताता हूं, 12 जुलाई तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं और 8 जुलाई को फर्स्ट राउंड का अलॉटमेंट आ जाएगा। तो अगर आपको 8 तारीख को अलॉटमेंट आ गया और आपको एनआईटी मिल गया तो आपको जो एनआईटी चाहिए वो मिल गया, तो मत करिएगा फिल। और अगर आपको लगता है जो एनआईटी आप चाहते थे वो नहीं मिला है या फिर फर्स्ट राउंड में नाम ही नहीं आया है, तो आप Hyderabad के लिए अप्लाई कर सकते हैं। किस रैंक तक के बच्चों को अप्लाई करना चाहिए वो बताता हूं, पर एक जनरल बात बता रहा हूं कि ये अच्छी बात है कि हमारे पास 12 जुलाई तक का समय है। तो छोटी-छोटी चीजें बता रहा हूं, बहुत ध्यान दीजिएगा। Application for NIMCET 24-26, number 1, Hyderabad university से एमसीए करेंगे तो वो 2 ईयर का यूनिवर्सिटी से MCA programme interested candidate apply पर केवल वही अप्लाई कर सकता है जिनने निमसेट 24 दिया और जिनके पास निमसेट 24 का स्कोर कार्ड है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फी लगेगी जनरल वालों की 600, ईडब्ल्यूएस की 550, ओबीसी की 400 और एससी, एसटी और पीएच की 275 रुपीज फी आपको लगेगी। अब fee bill be fee once paid will not be refunded. अगर आपने फी पे कर दी, चाहे आप एडमिशन ले चाहे ना ले, नॉट रिफंडेड क्लियर लिखा है। Without the form number application will be rejected. Without the form number will be, मतलब जो आपको एप्लीकेशन नंबर मिला है निमसेट का, उसके बिना ये कंसीडर नहीं करेंगे। Applicant need to upload the NIMCET 24 rank score card without which the application will be rejected. बिल्कुल क्लियरली दिया है, without the form number application will be rejected, number 1। और आपने इसको अप्लाई तो कर दिया पर गलती से आपने निमसेट का रैंक कार्ड अपलोड नहीं किया तो ये आपके रुपए बेकार चलेंगे। तो applicant need to upload the NIMCET 24 rank score card without which the application will be rejected. Starting date है 26 तारीख और एंडिंग डेट है ट्वेल्थ ऑफ जुलाई। और फर्स्ट राउंड की एंट्री जो है वो 5 जुलाई तक है और 12 8 जुलाई को आपको फर्स्ट राउंड का रिजल्ट आ जाएगा। तो आप लोग 8 जुलाई के बाद भी इसको अप्लाई कर सकते हैं, इतना सफिशिएंट टाइम है। तो पैनिक नहीं होना है, घबराना नहीं है। मैंने अभी एक प्रीवियस सेशन लिया था step by step NIMCET counselling, वो आप जरूर देख लीजिए। उसमें मैंने एक एक चीज बताई। कई लोग आप पूछते हो कि सर फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में वो 10,000 लगेगा तो दूसरे बार भी लगेगा, वो सारी चीजें उसमें बताई, नहीं लगेगा, वो बहुत सारी चीजें उसमें बताई हैं। तो उसमें किस कॉलेज की कितने पे ओपनिंग रैंक थी, क्लोजिंग रैंक थी, किस कैटेगरी को थी, उसमें चाहे आप जनरल हो, चाहे ईडब्ल्यूएस हो, चाहे ओबीसी हो, चाहे एससी हो, चाहे एसटी हो, हर एक के लिए मैंने उसमें डिटेल में बताया हुआ है। आईपीयू का किस रैंक पे ओपन होगा, किस रैंक पे क्लोज होगा, वो सब स्टेप बाय स्टेप बताया। आप इम्पीटस से जुड़े हैं तो देख सकते हैं और हो सकता है देखा भी हो। तो अभी मैं बात करता हूं कि इसकी लास्ट डेट 8 जुलाई है, तो आपको इसके लिए पैनिक नहीं होना है। अगर माने आपका पहले से भरने का तो भर दें, पर आप 8 जुलाई तक चाहें तो रुक भी सकते हैं क्लियरली। अब सबसे पहले इसको लेके बहुत बड़े सारे, सारे मिथ कंसेप्ट हैं, वो भी बता दूं कि टोटल सीट जो है वो जनरल के लिए केवल 16 है। इसलिए जब कोई बच्चा 4000 रैंक वाला, 3000 रैंक वाला पूछता तो मैं सोचता हूं उसने शायद देखा नहीं है Hyderabad में सीट्स कितनी है, पहले ये तो आप जान लीजिए। तो नंबर ऑफ सीट्स ही इतनी कम है कि आप खुद समझ सकते हैं कि उसमें कुछ होने जैसा बचा नहीं है, है ना। तो आप देखिए 16 सीट तो जनरल वालों की केवल, एससी की 6 सीट्स हैं, एसटी की 3 है, ओबीसी की 11 है, ईडब्ल्यूएस की 4 है, जो फिजिकल पीडब्ल्यूडी है उनके लिए 2 सीट्स हैं। यानी टोटल नंबर ऑफ सीट्स इतनी है ओनली 16, 16, 6, 3, 11, 4 एंड 2। जैसे Hyderabad ने अपना Notification निकाला, वैसे ही अब आईपीयू भी Notification निकालेगा और उसको भी निमसेट के स्कोर कार्ड से वो सबसे पहले, इनफैक्ट आईपीयू बड़ा सिंपल है कि सबसे पहले वो निम, निमसेट के स्कोर से बच्चों को एडमिशन देगा, फिर सीयूटी के स्कोर से देगा, फिर वो उनके एग्जाम से देगा। यानी वो सबसे अच्छा क्राउड, क्योंकि उन्हें पता निमसेट से मिलता है, तो पहले वो निमसेट की रैंक को कंसीडर करते हैं। तो ये इसका पूरा सिस्टम है, है ना। अब इसकी क्वालिफिकेशन क्या है वो भी जान लीजिए, क्योंकि कई बच्चे बोल रहे थे सर अगर परसेंट कम है तो क्या। First class bachelor degree with at least 60% mark aggregate in any discipline, यानी आपकी 60% होना चाहिए या 6.5 सीजीपीए नहीं लिखा पर वो होता वही है। Candidate required to submit application with a qualifier rank in NIMCET 24. Selection is based NIMCET 24 examination score card only. बार बार ये लिख रहे हैं, कई बच्चे करने की कोशिश करते हैं कि नहीं। फिर देखिए लिखा था admission will be based on merit of NIMCET 24 rank score card. तो ये बेसिक चीजें थी जो मुझे आपको बतानी थी। अब मुझे जो चीज दिख रही है प्लस वो है 12/7/24। अब जो मैंने आपको कल भी बताया था, चांसेस इस बात के हैं कि 700 800 पर जनरल के बंद हो जाएं, पर फिर भी 1000 जनरल रैंक वाले तक को अप्लाई कर देना चाहिए। मिलेगा कि नहीं इज डिफरेंट थिंग। दस हजार, एक हजार रैंक तक के ईडब्ल्यूएस को और 1200 तक के ओबीसी को और एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी जो भी रैंक हो कर देना चाहिए अप्लाई, क्योंकि आप क्योंकि ऑल इंडिया रैंक है इसलिए बोल रहा हूँ कर देना चाहिए। बट हजार रैंक तक का अप्लाई करने वाले को मिलेगा कि नहीं डिपेंड करता है। हो सकता है सात सौ आठ सौ पे ही एचयू बंद हो जाए, हो सकता है आठ सौ नौ सौ पे बंद हो जाए, है ना, ओबीसी में भी। पर फिर भी आप ये ट्राई कर सकते हैं। आप कोई बच्चा मुझसे पूछता सर मेरी दो हज़ार रैंक है, मैं तो भरना चाहता हूँ, मेरी तरफ से कोई रोक नहीं है, मैं कहूँगा आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई वो कोई भी बच्चा कर सकता है जिसके पास निमसेट का स्कोर कार्ड है। प्रोसेस क्या है इसका वो बता देता हूँ। इसका प्रोसेस ये कि आप अप्लाई करेंगे, जितने भी एप्लीकेशंस उनके पास जाएंगे उनकी जो रैंकें होंगी उनकी रैंक को वो शॉर्टलिस्टेड करेंगे। जो ऊपर की रैंक है, जैसे ऊपर की रैंक जिनकी मान लो जो बच्चों ने अप्लाई किया उसके टॉप सोलह जनरल वालों को, टॉप छह एससी वालों को, टॉप थ्री एससी वालों एसटी वालों को, टॉप इलेवन ओबीसी को, चार ईडब्ल्यूएस को और पीडब्ल्यूडी को दो, यानी ये जो भी एप्लीकेशन गए हैं उनमें इनके हिसाब से भर लेंगे। अब आप बोलोगे सर हमें तो ओबीसी की रैंक नहीं दी, आपको उसकी जरूरत नहीं है, वो उनके पास डेटाबेस रहता है, तो इंटरनली डेटाबेस से उनके पास सारी चीजें निकल जाती हैं। तो आप लोग अब किसी भी रैंक वाला बच्चा जिसको निमसेट का स्कोर कार्ड मिला है वो अप्लाई कर सकता है, बट ये अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि करना चाहिए कि नहीं। मैंने आपको आइडिया दे दिया कि जहां पर एनआईटी क्लोज होता है लगभग उन्हीं रैंक पर एचयू भी क्लोज होता है, कोई उसमें चेंज नहीं है। इनफैक्ट एचयू पहले क्लोज हो जाता है, एनआईटी अगरतला कई बार बाद में होता है। इस बार दो सौ बीस सीट बढ़, बढ़ गई है, एक हज़ार के आसपास सीट हो चुकी है हमारी एक हज़ार तैंतीस। तो ऐसे में मैं ये बोलूंगा कि हजार रैंक के जनरल तक को या ग्यारह सौ रैंक तक के जनरल वालों को भी बारह सौ रैंक के ओबीसी तक को अप्लाई करना चाहिए, और ऊपर की रैंक भी हो तो कर सकते हो, आपका मन हो तो मैं ये कहूंगा कर देना चाहिए। और उससे भी अच्छी चीज जो मुझे लगती है वो ये कि आठ जुलाई तक आप लोग वो वेट कर लो, आठ जुलाई को फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग से आपको पिक्चर क्लियर हो जाएगी। फिर मैं भी बता दूंगा कि अगर आपको अलॉट हो गया, मान लो आपको एनआईटी जो आप चाहते थे वो मिल गया, मान लो एनआईटी रायपुर मिल गया, एनआईटी, एनआईटी का टेक अलग होता है, टेक्निकल कॉलेज है, ये यूनिवर्सिटी है, या आपको एनआईटी पटना मिल गया, ट्रिपल आईटी भोपाल मिल गया, तो अब और आपको वहां जाना ही नहीं है Hyderabad में, तो क्यों पैसा खर्च कर रहे हो? फिर आपकी रैंक पे आपको अलॉट होगा, फिर आप छोड़ दोगे, फिर वेटिंग क्लियर होगी। इससे अच्छा है कि आप अप्लाई ना करो, क्योंकि अप्लाई करने में दिक्कत कुछ भी नहीं है, पर अप्लाई करने में होता ही है कि स्टार्टिंग रैंक वाले बच्चे जब अप्लाई करते हैं तो उनको पहले अलॉट होता है, फिर वो छोड़ते हैं, फिर बाद वालों को बुलाते हैं वो। तो बेटर ये है कि अगर आप आठ जुलाई तक रुक जाएं तो ओके, अदरवाइज आप डिसाइड कर सकते हैं। Notification आ गया है, ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके सारी इंफॉर्मेशन दी है, बेस इंफॉर्मेशन मैंने आपको बता दी। फिर भी मैं कहूंगा एक बार ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप एक बार सारी चीजों को अच्छे से रीड करिए और इसको फिर अप्लाई करिए। Thank you and all the best.